मुश्कार दोस्तों, क्लास 7, मारा स्टेट वूर्ड मैथेमेटिक्स, चप्ट नुबर 2, मल्टिप्लिकेशन एंड डिविजिन ओफ इंटिजर्स, मल्टिप्लिकेशन के एजम्पल्स हमने पहले ले लिए हैं, अब डिविजिन ओफ इंटिजर्स, अब बन चुरू करने से प तो डिविजिन को साइन हमें प्लस लिखना है, और अलग-अलग साइन है तो डिविजिन को हमें माइनस लिखना है साइन, तो प्लस डिविजिन को हमें माइनस लिखना है साइन, तो प्लस डिविजिन को साइन माइनस लिखना है, और माइनस डिविजिन को साइन माइनस लि तू फूज एट यहां पर प्लस फूर ऐसन लिक्नाएं माइन स्वाइन स्प्लस आएगा पूफॉर्ज जो से फो इट को डिएद करना है ऑप प्लस जया रड़ी वाइनस कंध कने होता है इसका मतलब यह प्लस होगा तो plus divided by minus minus sign आएगा 2 से 8 को डियर करने के बाद 2 forza 8 minus divided by plus minus divided by plus minus 2 forza 8 देखे plus divided by minus minus plus divided by minus minus divided by minus minus divided by minus plus plus sign यहापी लिखना है मतलब plus लिखने की जुरुत नहीं है दोनों को यह number जो है और negative यह आएंगे अब और कुछ कभी-कभी ऐसा होगा minus 18 divided by minus अब देखे माइनस divided by minus plus sign लिखना है 18 और 16 दोनों नमबर को सेम नमबर से divided 2 से होता है तो 2 9 जा 18, 2 8 जा 16 तो 9 divided by 8, plus 9 by 8 आमें answer लिखना है प्रक्टिसेट 9 देखे स्वाल minus 96 divided by plus 16 minus divided by plus minus divided by plus answer को हमें minus sign लिखना है 96 को 16 से divided करना है 16 6 जा 96 तो यहाँ पर लिखना है 6 98 divided by minus 28, plus divided by minus तो answer को हमें minus sign लिखना है अब 98 और 28 98 और 28 इन दोनों मतलब 28 के टेबल में 98 नहीं है तो हमें ऐसे लिखना है 98 divided by 28 तो plus और minus sign का हमें हमने यहाँ पर division कर लिया है तो एक ही sign यहाँ पर लिखो अगर नहीं कर लिया मतलब अभी यहाँ पर नहीं कर रहा है इस टेप में तो 98 numerator में लिखिए minus 28 denominator में लिखिए और जो answer आएगा उसको plus divided by minus minus sign दीजिए मतलब ऐसे आएगा देखिए मैं यहाँ पर लिखता हूँ यह 98 divided by minus 28 फिर plus divided by minus minus और इन दोनों का division यहाँ पर लिखिए है तो हमने पहले ही कर लिया है minus अब इन दो numbers को 14 से divide होता है 14 7 जा 98 14 2 जा 28 तो हमें यहाँ पर लिखना है 7 by 2 minus 7 by 2 answer आएगा अब जो negative sign fraction को होता है देखिए minus 7 by 2 हम इसे ऐसे भी लिख सकते है minus आगे लिखो 7 by 2 लिखो minus 7 by 2 लिखिए या फिर 7 by minus 2 लिखिए यह यह और यह सभी answer जो है वो correct है अब देखिए minus 51 divided by plus 68 तो 51 divided by 68 minus divided by plus answer को हमें minus sign लिखना है यहाँ पर minus 51 और 68 इन दोनों numbers को 17 से divide होगा 17 3 जा 17 4 जा एक मिन्ट 17 से नहीं divided होता 68 को हाँ सही है 17 4 जा 68 तो 3 by 4 यहाँ पर answer आएगा सही है यह अभी देखिए 38 divided by minus 57 38 divided by minus 57 तो इसे हम ऐसे भी लिख सकते है 38 divided by minus 57 तो plus divided by minus यहाँ पर minus इन दोनों numbers को 19 से divide होगा 19 2 जा 19 3 जा तो minus 2 by 3 अब minus 85 divided by plus 20 minus divided by plus sign minus आएगा 85 और 20 इन दोनों numbers को 5 से divide होगा तो minus 5 जा 5 3 remaining 5 7 जा 17 5 4 जा तो 17 divided by 4 minus 150 divided by minus 25 minus divided by minus plus 25 6 जा 130 तो हमें answer plus 6 लिखना है next है 100 divided by 60 तो 100 divided by 60 दोनों numbers को 20 से divide होता है दोनों sign प्लस है 25 जा 23 जा 9 divided by minus 54 तो plus divided by minus minus आएगा दोनों numbers को हमें 9 से divide करना है 9 जा 9 9 6 जा 54 minus 1 by 6 जाएगा question number 2 देखे write 3 division of integers such that the fractional form of each will be 24 by 5 अब देखे 3 examples हमें लेना है जिनका division करने के बाद 24 upon 5 हमें मिलना चाहिए अब देखे ये simplest form है क्योंकि इन दोनों numbers को किसी भी number से divide नहीं होता तो simplest form कब मिलता है जब दोनों number को same number से हम divide करेंगे तो simplest form ये आ जाता है तो हमें क्या करना है कि divide करने के बाद ये मिल जाए ऐसे number पैंट करने तो इन दोनों number को same number से multiply करना है तो हमें division जो दो number हैं वो नमबर हमें मिल जाएंगे तो 24 अपन 5 तो इन दोनों नमबर्स को 24 हम यहाँ पे 24 अपन 5 दोनों नमबर्स को 2 से डिवाइड करेंगे numerator और denominator को दोनों तो 24 टूजा 48 divided by 5 into 2 10 अब इन दोनों का डिविजन करिए 48 divided by 10 दोनों नमबर को 2 से डिवाइड होता है 2 से डिवाइड करने के बाद 24 यहाँ पे 5 तो डिविजन 24 by 5 आ जाएगा 48 by 10 यह एक answer हमें मिला है अब ऐसे हमें 3 पेर लिखने हैं और 2 लिखने हैं तो तो दोनों नमबर को पेर लिखने हैं 24 को और 5 को 2 से मल्टिप्लाइब आप 3 से मल्टिप्लाइब करो 24 3 जा 72 और 5 3 जा 15 72 divided by 15 तरफ एग्जामपल देखें 24 और 5 दोनों को 4 से मल्टिप्लाइब 24 जा 96 divided by 5 4 जा 20 अब यहाँ पे प्लस साइन है यहाँ पे साइन नहीं मतलब प्लस साइन है तो यहाँ पे हम एक एग्जामपल ऐसा लिख सकते हैं कि दोनों को माइनस साइन रखों माइनस 72 को और माइनस 15 को अब यहाँ पे भी दोनों को साइन अगर हम माइनस रखें तो minus divided by minus plus answer आता है एक को plus, एक को minus लिखेंगे तो यहाँ पर minus sign आएगा लेकिन minus में हमें answer नहीं चाहिए तब हमें दोनों को sign same ही देना है question number 3 देखे, write three divisions of integers such that the fractional form of each will be minus 5 by 7 same question number 2 जैसे हमें solve करना है दोनों number को same number से multiply करना है तो minus 5 divided by 7 इन दोनों को हम अगर 2 से multiply करें तो minus into plus minus 5 into 10 minus divided by minus 10 divided by 7 into 14 अब दोनों को 2 से divide करेंगे तो minus 5 by 7 ही आएगा और minus divided by plus answer minus आएगा तो minus 10 by 14 लिखो या फिर ऐसे लिखो minus 10 divided by 14 अब दोनों को 3 से multiply करो minus divided by plus minus answer आना चाहिए तो हम यहाँ पे minus 3,50 15 divided by minus 21 7,30 21 यह एक एग्जम्पल हुआ यह second और third हम लिख सकते हैं दोनों को 4 से multiply करो 4,50 20 minus 20 divided by minus 28 7,40 28 तो यह third example Question number 4 देखिए The fish in the pond below carry some numbers Choose any 4 pairs and carry out 4 multiplications with those numbers Now choose 4 other pairs and carry out divisions with these numbers देखिए 4 pair हमें यहां से उठने हैं यहां से और 4 pairs में हमें multiply करना है और 4 pairs में division करना है कोई भी यहाँ पे एक एक एग्जम्पल दिया गया है माइनस 13 और माइनस 15 यहां से लिया है और इनका multiplication यहां पे दिया गया है अब multiplication के लिए एक pair हम यहां पे लेते हैं suppose प्लस 8 प्लस 12 और यहां पे माइनस 8 है तो इनको लोग यहां पे हम ले सकते हैं प्लस 12 multiplied by minus 8 इनका multiplication कर सकते हैं तो 1違う, माइनस, माइनस, प्लसटाइओ, माइनस साइनТ ट्वरी एठाइद लिएट जाताएँ, 96, तो ऐसे आप अभी स्वार्ट कर सकते हैं, कोई भी दो नंबर्स लेना है, उनका मिल्टिप्लिकेशन, पहले उनसका sign का multiply करो फिर numbers का multiply करो तो यह असन इसे आप कर सकते हैं division के लिए देखिए कैसे करना है सबोज हम 12 और 8 लें तो plus 12 divided by minus 8 तो 12 divided by minus 8 plus divided by minus यहाँ पर हम minus sign लिखेंगे और 12 divided by 8 लिखेंगे और 8 और 12 इन दोनों numbers को 4 से divided होता है 4 3 जा और 4 2 जा तो minus 3 by 2 हमें answer लिखना है तो ऐसे ही division के लिए और मतलब 3 pairs और यहाँ पर multiplication के लिए 3 pairs आप लेकर यहाँ पर multiply यहाँ पर division करिए तो ठीक है थैंक है दोस्तों